पता है कानों के बीच में भेजा क्यों रहता है? जब कान भैरी पड़ती है तो बात भेजे में घुसती है।
Thalapathy Vijay सर की फिल्म लियो ने अपने तीन दिनों के अंदर ही बजट रिकवर कर लिया और फिल्म Box office पर हो चुकी है ब्लॉकबस्टर। वहीं दूसरी तरफ Raviteja की pan India film Tiger Nageswara Rao भी दो दिनों में कर चुकी है शानदार कमाई, लेकिन टाइगर श्रॉफ की फिल्म Ganapath का दो दिनों में रहा बुरा हाल। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि नंदमुरी बालाकृष्णन की फिल्म Bhagavanth Kesari ने भी तीन दिनों में Box office पर दमदार कलेक्शन करके हिट का टैग हासिल कर लिया। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इन चारों ही फिल्मों के अब तक के Worldwide Collection के बारे में और जानेंगे इन सभी फिल्मों ने दुनिया भर से कितने करोड़ की कमाई की। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो, साथ ही साथ कमेंट करके बताइएगा कि इन सभी फिल्मों में आपके पसंद की फिल्म कौन सी है। सबसे पहले अगर बात करें तेलुगु फिल्म Bhagavanth Kesari के बारे में, जिस फिल्म में देखने को मिले थे नंदमुरी बालाकृष्णन, काजल अग्रवाल, अर्जुन रामपाल, श्रीलीला। फिल्म का बजट था लगभग सौ करोड़ रुपए और फिल्म को दुनिया भर में लगभग पंद्रह सौ स्क्रीन पर रिलीज किया गया था। फिल्म को रिलीज होते ही पहले दिन बंपर कमाई मिली, लेकिन दूसरे दिन इस फिल्म के कलेक्शन थोड़े ड्रॉप हो गए। वहीं तीसरे दिन फिल्म की कमाई में एक हल्का सा उछाल फिर से आया। जी हाँ दोस्तों, अगर बात करें Bhagavanth Kesari के तीन दिनों के डिटेल कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों Bhagavanth Kesari ने अपने पहले दिन Worldwide gross collection बत्तीस करोड़ रुपए से ज्यादा का किया। वहीं दूसरे दिन फिल्म का कलेक्शन Worldwide मार्केट में अट्ठारह करोड़ उनासी लाख रुपए का रहा। लेकिन दोस्तों तीसरे दिन सैटरडे होने की वजह से फिल्म के कलेक्शन में एक हल्का फुल्का ग्रोथ रहा और फिल्म तीसरे दिन Worldwide Collection लगभग उन्नीस करोड़ पचास लाख रुपए का कर पाई। इसी के साथ Bhagavanth Kesari का शुरुआती तीन दिनों के अंदर Worldwide gross collection सत्तर करोड़ बासठ लाख रुपए का हो चुका है। अभी तो दोस्तों कल है संडे और दशहरा आना भी बाकी है, यानी कि Bhagavanth Kesari Box office पर अपने बजट से कहीं ज्यादा कमाई करेगी और हिट का टैग आसानी से हासिल कर लेगी। लेकिन दोस्तों अब अगर बात करें Raviteja की फिल्म Tiger Nageswara Rao के बारे में, तो दोस्तों Tiger Nageswara Rao जिसका बजट था पचपन करोड़ रुपए और इस फिल्म में Raviteja सर के साथ में हमें देखने को मिली थी नूपुर सेनन, अनुपम खेर। इस फिल्म को सिनेमाघरों में आज दो दिन हो चुके हैं। दोस्तों फिल्म को काफी अच्छे बड़े तरीके से रिलीज किया था और film Hindi, Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada pan India release हुई थी। अब दोस्तों इस फिल्म का प्रमोशन जितना जबरदस्त रहा था उतना अच्छा कलेक्शन भी आया। जी हाँ दोस्तों, फिल्म को हिंदी मार्केट में तो कोई खास रिस्पॉन्स नहीं मिला, लेकिन फिल्म ने तेलुगु वर्जन में ही अच्छी खासी कमाई की है। पर जो लोग इस फिल्म के हिंदी कलेक्शन जानना चाहते हैं उन्हें बता दूं कि Tiger Nageswara Rao ने अपने पहले दिन हिंदी कलेक्शन एक करोड़ बहत्तर लाख रुपए का किया था, तो दूसरे दिन हिंदी कलेक्शन एक करोड़ नब्बे लाख रुपए का रहा। यानी कि दोस्तों यहां पर Tiger Nageswara Rao दो दिनों में हिंदी से ही कलेक्शन तीन करोड़ बासठ लाख रुपए का कर चुकी थी। लेकिन अगर बात करें फिल्म के सभी भाषाओं के कलेक्शन के बारे में तो दोस्तों यहां पर Tiger Nageswara Rao ने अपने पहले दिन ऑल इंडिया नेट कलेक्शन पांचों भाषाओं से 11 करोड़ 50 लाख रुपए का किया। वहीं दूसरे दिन फिल्म के कलेक्शन में हल्का सा ड्रॉप आया और film second day India net collection 8 crore 50 lakh रुपए का कर पाई। इसी के साथ दोस्तों यहां पर Raviteja के Tiger Nageswara Rao का शुरुआती दो दिनों में इंडिया नेट कलेक्शन हो चुका है 20 करोड़ का, तो इंडिया ग्रोस कलेक्शन 24 करोड़ रुपए। बताना चाहूंगा दोस्तों फिल्म ने ओवरसीज मार्केट यानी कि विदेशों से लगभग 6 करोड़ रुपए कमा लिए हैं। इसी के साथ दोस्तों Raviteja के Tiger Nageswara Rao का शुरुआती दो दिनों में वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन हो रहा है 30 करोड़ का। जैसे कि मैंने आपको बताया फिल्म का बजट है 55 करोड़ रुपए, उस हिसाब से देखे जाए तो Tiger Nageswara Rao ने दो दिनों में अच्छी कमाई की है। जबकि दोस्तों कल है संडे और पूरी उम्मीद है कि यह फिल्म संडे के दिन अपने सैटरडे यानी कि आज से बेहतर कमाई करेगी। हो सकता है दोस्तों कि आने वाले समय में Tiger Nageswara Rao भी बॉक्स ऑफिस पर एक बड़ी हिट हो जाए। लेकिन दोस्तों अब अगर बात करें हमारे बॉलीवुड के एक्शन स्टार टाइगर श्रॉफ की फिल्म Ganapath के बारे में, तो भैया Ganapath फिल्म ने तो पूरी तरह से निराश किया है। मतलब कि फिल्म का बजट है 200 करोड़ रुपए। फिल्म में टाइगर श्रॉफ कृति सेनन की जोड़ी जो इससे पहले हीरोपंती से एक ब्लॉकबस्टर फिल्म दे चुके हैं, लेकिन दोस्तों इतने बड़े बजट के फिल्म Ganapath ने बॉक्स ऑफिस पर जो निराशा दी है वो कहीं ना कहीं परेशान करने वाली है। क्योंकि दोस्तों अगर फिल्में खराब होती और वो फिल्में अच्छी कमाई नहीं करती तो ज़्यादा दुख नहीं होता, लेकिन यहाँ पर Ganapath एक अच्छी फिल्म है, लोगों को पसंद भी आई, लेकिन इतनी सारी फिल्मों के साथ रिलीज होने की वजह से फिल्म को स्क्रीन कम मिली और फिल्म के कलेक्शन भी कम आए। यहाँ तक कि दोस्तों Ganapath टाइगर श्रॉफ के करियर की एक फिल्म ऐसी बन चुकी है जिसका बजट ज़्यादा था लेकिन कलेक्शन सबसे कम रहे। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि टाइगर श्रॉफ की Ganapath को हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ा टोटल पांच भाषाओं में पेन इंडिया रिलीज किया था। अगर बात करें फिल्म के डे वाइज कलेक्शन तो दोस्तों यहां पर Ganapath फिल्म ने पहले दिन लगभग तीन करोड़ बीस लाख रुपए का कलेक्शन इंडिया से किया। हालांकि अच्छी बात यह है कि दूसरे दिन इस फिल्म के कलेक्शन में हल्की फुल्की ग्रोथ रही। मॉर्निंग शोज में तो फिल्म को दूसरे दिन जैसा ही रिस्पॉन्स मिला था, लेकिन आफ्टरनून, इवनिंग और नाइट शोज में इस फिल्म को अच्छी खासी उछाल देखने को मिली। तो दोस्तों आपको बता दें कि यहां पर Ganapath फिल्म दूसरे दिन इंडिया से कलेक्शन लगभग चार करोड़ पचास लाख रुपए का कर चुकी है। और इसी के साथ टाइगर श्रॉफ की फिल्म Ganapath का दो दिनों में इंडिया नेट कलेक्शन सात करोड़ सत्तर लाख रुपए का हो चुका है, तो इंडिया ग्रोस कलेक्शन नौ करोड़ सोलह लाख रुपए। फिल्म ने ओवरसीज मार्केट यानी कि विदेशों से लगभग तीन करोड़ पचास लाख रुपए कमाए हैं। और इसी के साथ टाइगर श्रॉफ की फिल्म Ganapath का शुरुआती दो दिनों में वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन हुआ है बारह करोड़ छियासठ लाख रुपए।
जी हाँ दोस्तों, टाइगर श्रॉफ के पिछले समय में फिल्में 25-30 करोड़ रुपए की ओपनिंग लेती थी, लेकिन अभी हालात ये है कि Ganapath जैसी मेगा बजट फिल्म दो दिनों में Worldwide मार्केट से लगभग साढ़े बारह करोड़ रुपए ही कमा पाई। लेकिन दोस्तों फिर भी उम्मीद करते हैं कि इस फिल्म को भी कल संडे का फायदा मिलेगा और दशहरे की छुट्टी का भी फायदा मिलेगा और आने वाले समय में शायद Ganapath फिल्म Box office पर एक डिसेंट कमाई कर जाएगी। लेकिन इतना तो कंफर्म हो चुका है कि अब टाइगर श्रॉफ की Ganapath फिल्म अपने बजट से आधा कलेक्शन भी नहीं कर पाएगी। वही दोस्तों अब अगर बात करें 2023 की सबसे बड़ी ओपनिंग लेने वाली इंडियन फिल्म लियो के बारे में, तो Lokesh Kanagraj के डायरेक्शन में बनी एक्शन पैक्ड फिल्म लियो, जिस फिल्म में Thalapathy Vijay सर के साथ में Sanjay Dutt, त्रिशा कृष्णन, अर्जुन सरजा देखने को मिले थे। बताना चाहूंगा दोस्तों फिल्म को रिव्यूज तो एवरेज मिले थे, लेकिन कहीं ना कहीं Thalapathy Vijay के स्टारडम के हिसाब से फिल्म ने Box office पर बंपर ओपनिंग ली और दूसरे दिन भी अच्छा होल्ड बना के रखा और तीसरे दिन भी फिल्म की कमाई काफी जबरदस्त रही। जी हाँ दोस्तों, इससे यह साबित हो जाता है कि अगर प्रोडक्ट भी थोड़ा बहुत एवरेज रहता है, लेकिन अगर फिल्म का हीरो अच्छा स्टारडम रखता है तो वो फिल्में Box office पर कमाल का कलेक्शन कर सकती है। हालांकि ऐसा बता दूं आपको कि यहां पर लियो ने जितनी कमाई तीन दिनों में की है ना, उतना तो टोटल कलेक्शन इस हफ्ते रिलीज हुई चार पांच फिल्मों का मिलाकर भी नहीं है, जिससे यह बात क्लियर हो गई कि भैया Thalapathy Vijay आज के समय में तमिल सिनेमा के कितने बड़े सुपरस्टार है। अगर लियो फिल्म का हिंदी मार्केट में अच्छे से प्रमोशन किया जाता और फिल्म को हिंदी में मल्टीप्लेक्सेस में भी रिलीज किया जाता तो यह फिल्म हिंदी मार्केट में बॉलीवुड की इस हफ्ते रिलीज हुई फिल्मों से कहीं ज्यादा कमाई करती। लेकिन इस वक्त अगर बात करें लियो के तीन दिनों के डिटेल कलेक्शन के बारे में, दोस्तों सबसे पहले आपको बता देता हूं लियो फिल्म के हिंदी कलेक्शन।
तो में।
लियो फिल्म ने पहले दिन हिंदी मार्केट से दो करोड़ अस्सी लाख रुपए कमाए, वही दूसरे दिन दो करोड़ पचास लाख रुपए, तो तीसरे दिन फिल्म की कमाई में हिंदी वर्जन में एक अच्छी खासी ग्रोथ आई और लियो ने तीसरे दिन हिंदी कलेक्शन तीन करोड़ पचास लाख रुपए का किया। इसी के साथ दोस्तों लियो का तीन दिनों के अंदर हिंदी नेट कलेक्शन आठ करोड़ अस्सी लाख का हुआ, तो हिंदी ग्रोस कलेक्शन लगभग दस करोड़ रुपए। लेकिन अब अगर बात करें फिल्म के पांचों भाषाओं के कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों आपको सबसे पहले इंडिया नेट कलेक्शन बताता हूं पांचों भाषाओं का, फिर अंत में जानेंगे Worldwide Collection. तो यहां पर दोस्तों लियो ने अपने पहले दिन ऑल इंडिया नेट कलेक्शन सभी भाषाओं से अड़सठ करोड़ का किया था, तो दूसरे दिन इंडिया नेट कलेक्शन पांचों भाषाओं से इकतालीस करोड़ रुपए। लेकिन दोस्तों तीसरे दिन सैटरडे होने की वजह से फिल्म ने दूसरे दिन से बेहतर परफॉर्म किया और फिल्म का तीसरे दिन ऑल इंडिया नेट कलेक्शन 45 करोड़ का रहा। और इसी के साथ Thalapathy Vijay सर की फिल्म लियो का शुरुआती तीन दिनों के अंदर जो ऑल इंडिया नेट कलेक्शन है वो एक सौ चौपन करोड़ का हो चुका है, तो इंडिया ग्रोस कलेक्शन एक सौ करोड़ रुपए।
और
अब बात करें ओवरसीज कलेक्शन यानी कि विदेशी कमाई के बारे में, तो दोस्तों यहां पर लियो फिल्म का अब तक का ओवरसीज का टोटल ग्रोस कलेक्शन एक सौ सत्ताईस करोड़ रुपए हो चुका है। और इसी के साथ दोस्तों Thalapathy Vijay की फिल्म लियो का तीन दिनों का वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन तीन सौ दस करोड़ रुपए हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, फिल्म का बजट कितना है? तीन सौ करोड़ रुपए और फिल्म दुनिया भर में तीन दिनों में तीन सौ दस करोड़ की कमाई कर चुकी है। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि लियो ऐसी फिल्म है जो बॉक्स ऑफिस पर किसी भी हालत में पाँच छह सौ करोड़ की कमाई तो आसानी से करेगी। अब ये फिल्म दूसरे तीसरे हफ्ते में अगर अच्छा परफॉर्म कर जाती है तो शायद इसका लाइफ टाइम कलेक्शन सात सौ आठ सौ करोड़ रुपए तक भी जा सकता है। पर देखना यह है कि क्या लियो फिल्म हजार करोड़ कमाने में कामयाब होती है या नहीं। वैसे आपको क्या लगता है लियो फिल्म का फाइनल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कहां तक जाएगा? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और आपके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, जब तक के लिए ख्याल रखें अपना और अपने माता पिता का। जय हिंद, वंदे मातरम।